नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान की बड़ी खबरें। आज राजस्थान दिवस है। उन्नीस सौ उनचास में आज ही के दिन बाईस रियासतों को मिलाकर राजपुताना राजस्थान के रूप में सामने आया था और इसके एकीकरण में करीब आठ साल सात महीने चौदह दिन का समय लगा था। क्षेत्रफल के लिहाज से यह देश का सबसे बड़ा राज्य है। जनसंख्या के लिहाज से राजस्थान देश का सातवां सबसे बड़ा राज्य है। राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में हुआ था। विभिन्न चरणों में अलग अलग रियासतें जुड़ती गई। अंतिम चरण में जोधपुर, जयपुर, जैसलमेर और बीकानेर रियासतों का विलय हुआ और इससे राजस्थान बना और उसे तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को इसे राजस्थान का नाम मिला। आज राजस्थान दिवस पर प्रदेश में कई कार्यक्रम हो रहे हैं। राजस्थान में गर्मी अपना प्रचंड रूप दिखाने लग गई है। प्रदेश के कई इलाकों में दिन का तापमान चालीस डिग्री और रात का बीस डिग्री सेल्सियस को पार करने लग गया है। मौसम विभाग ने कोटा में हीट वेव और पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर, बाड़मेर, जैसलमेर और चूरू में सीवियर हीट वेव चलने की चेतावनी दी है। होली के दिन सोमवार को भी गर्मी के तेवर तल्ख रहे। मौसम विभाग के मुताबिक मार्च के अंतिम सप्ताह में ही गत रविवार को बाड़मेर में पारा बयालीस दशमलव आठ डिग्री को छू गया था। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्रूड ऑयल यानी कच्चे तेल की कीमतों में नरमी का असर घरेलू बाजार में भी दिख रहा है। सरकारी तेल विपणन कंपनियों ने पांच दिन बाद फिर पेट्रोल डीजल की कीमतों में कटौती की है। मंगलवार को पेट्रोल की कीमत में बाईस पैसे और डीजल की कीमतों में सत्ताईस पैसे की कमी की गई। और उधर पूरी दुनिया में बढ़ते कोरोना संक्रमण का असर क्रूड ऑयल की कीमतों पर भी दिख रहा है। तीन सीटों पर उपचुनाव के लिए मंगलवार को भाजपा के उम्मीदवार नामांकन दाखिल कर रहे हैं। नामांकन के दौरान भाजपा की गुटबाजी भी खुलकर सामने आ गई। भाजपा के तीनों उम्मीदवारों के नामांकन दाखिल करने से उपचुनाव अभियान की शुरुआत ही शीर्ष स्तर की गुटबाजी से हो रही है। प्रदेश भाजपा की तरफ से सहाड़ा, राजसमंद और सुजानगढ़ में होने वाले नामांकन सभाओं के पोस्टर से पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के फोटो गायब हैं। प्रदेश की तीन सीटों सुजानगढ़, राजसमंद और सहाड़ा में हो रहे विधानसभा उपचुनाव के नामांकन की आज आखिरी तारीख है। आज दोपहर तीन बजे तक ही नामांकन दाखिल किए जा सकते हैं और ऐसे में कांग्रेस के तीनों प्रत्याशी आज ही नामांकन दाखिल करेंगे। प्रत्याशियों के नामांकन दाखिल करने के साथ ही कांग्रेस का आज से चुनावी अभियान शुरू हो जाएगा। प्रदेश कांग्रेस आज तीनों विधानसभा क्षेत्रों में बड़ी जनसभाएं कर चुनावी माहौल तैयार करने में जुटेंगी। कोचिंग सिटी कोटा शहर में सोमवार देर रात को एयरपोर्ट परिसर में भीषण आग लग गई। तेज हवाओं के साथ आग एयरपोर्ट परिसर में तेजी के साथ फैलती गई। आग की सूचना मिलने पर एयरपोर्ट और जिला प्रशासन में हड़कंप मच गया। कोटा उत्तर व दक्षिण नगर निगम, Kota thermal, D C M factory और सिविल डिफेंस की दमकलों की मदद से आग बुझाई जा सकी। करीब तीन घंटे की मशक्कत के बाद आधी रात को ढाई बजे आग को पूरी तरह से काबू में किया जा सका।
सहकारिता विभाग ने राजफेड के माध्यम से जिले में सरसों व चने की समर्थन मूल्य पर खरीद के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिए, लेकिन अजमेर सहित प्रदेश भर में जारी पटवारियों की अतिरिक्त कार्य बहिष्कार हड़ताल किसानों के लिए भी परेशानी बनी हुई है। कारण गिरदावरी रिपोर्ट नहीं होने के कारण किसान रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पा रहे हैं। आज राजस्थान दिवस है। इस मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेशवासियों को बधाई देते हुए प्रदेश के निरंतर उन्नति की कामना की है। सीएम गहलोत ने कहा कि राजस्थान शौर्य व साहस का दूसरा नाम है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री एवं जोधपुर सांसद गजेंद्र सिंह शेखावत ने सोमवार को होली के मौके पर अपने गृह क्षेत्र में जमकर रंग बिखेरे और डांस किया। शेखावत ने रंगों के त्योहार पर जोधपुर शहर में आयोजित विभिन्न कार्यक्रमों में शिरकत करते हुए होली की मस्ती में फाग भी गाए। प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी जोधपुर में सोमवार को कई तरीकों से होली खेली गई। इस दौरान स्थानीय सांसद व केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत जनता के बीच खुद को मस्ती करने से नहीं रोक पाए। कोरोना संकट के बीच करीब एक साल पूर्व बंद की गई जोधपुर गांधीधाम और भगत की कोठी साबरमती ट्रेनों का संचालन शुरू जरूर किया जा रहा है, लेकिन ये ट्रेनें यात्रा करने वाले यात्रियों की जेब पर अतिरिक्त बोझ डालेंगी और वहीं प्रति टिकट बीस से सौ रुपए अतिरिक्त किराया भी लगेगा। मामला इसलिए खास है कि ये सभी ट्रेनें वे ही हैं जो कोरोना संकट से पूर्व संचालित हो रही थी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ। SBT news के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।